एक ऐसी इंटर्णशिप आई है जिसमें ना सिर्फ आपको 20,000 रुपे कमाने का मौका मिल रहा है बलकि साथ में इस इंटर्णशिप के दौरान आपका सारा खाने, पीने और रहने का खर्चा भी ऑर्गनाईजर्स युठाएंगे सब जानेंगे इस इंटर्णशिप के बारे में इस रेडियो में हेलो मेरा नाम है मेधा और आप देखना शुरू कर चुके हैं जोश्माई अगर आप अंडर ग्राजुएट या पोस्ट ग्राजुएट के स्टूडेंट है और आप रूरल इंडिया को जानने में थोड़ी दिल्चस्पी रखते हैं तो ये इंटर्णशिप का मौका आपके लिए है आज हम बात करने वाले हैं अभीजीत सेन रूरल इंटर्णशिप के बारे में जिसको और्गनाइज किया जा रहा है बाई नाश्नल पाउंडेशन ओफ इंडिया इसमें टोटल पचास बच्चों को चुना जाएगा और कुल 45 दिनों के लिए या कहिं almost देड महीने के लिए आपको किसी particular rural area में भीजा जाएगा वहाँ आपको क्या करना होगा? जिस भी rural area में आपको भीजा जाएगा वहाँ आपको research करनी होगा गाओं के लोगों से बात करनी होगी और उनकी प्रॉब्लम्स को समझना होगा और इस सब के बाद हो सके तो आपको कोई solution सिजेस्ट करना होगा इस internship का main name है आजकल की youth को rural India की problem से रूबरू करवागा जैसे कि आप जान गए हैं कि ये 45 दिनों की internship है तो इन 45 दिनों में से कुछ दिन आप 36 गर्ड, जारखन, मध्यप्रदेश, उरीसा, गुजराथ, राजस्थान और महराश्रा की communities के साथ बिताएंगे इन जगाओं पर आप local NGOs या local bodies के साथ मिलके काम करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि वहाँ के लोगों की problems क्या हैं उनकी रोजमर्रा की जिन्दिगी के challenges क्या हैं आप लोग एक topic चूज करोगे, फिर उससे related service करोगे, interviews करोगे उस particular problem को solve करने के लिए research करोगे इसमें पहले 5 दिन orientation program होगा और फिर 21 से 28 दिनों तक field visit करना होगा in that rural area इस सब के बाद आपको 15 दिन दिये जाएंगे अपनी report या कहीं अपने research paper पूरा करने के लिए eligibility criteria अगर जान लें तो all over India कोई भी UG या PG कर रहे students इसमें apply कर सकते हैं जी हाँ, public और private university दोनों के ही students इसमें apply कर सकते हैं 21 मई 2023 इसकी आखरी तारीक है ध्यान दीजिएगा कि आप उससे पहले ही अपने इस internship के लिए apply कर देखे 25 जून से आपकी internship शुरू होगी और 5 अगस्त की internship चलेगी अब सवाल आ जाता है how to register इसमें apply करने में पूरे दो steps है first step है form fill करने का सबसे पहले हम इनकी website पर जाएंगे nfi.org.in website पर आपको apply करने का option देखेगा apply पर click करने के बाद एक form खुलेगा जो आपको fill करना होगा और इसी के साथ हो जाएगा हमारा first step complete second step में आपका in-person interview होगा और फिर आखिर में इन दोनों चीजों के basis पर पचास बच्चों को select किया जाएगा for this internship अब अगर आप सोच रहे हैं कि इस internship का फाइदा क्या होगा तो देखे अगर आप कुछ करना चाहते हो for the rural India और कोई change लाना चाहते हो तो ये आपके लिए एक golden opportunity है दूसरा फाइदा ये है कि आपको अपने interest का काम करने में पैसे भी मिल रहे हैं और इस सब की दौरान आपका रहने, खाने, पीने का खर्चा National Foundation of Rural India ही पूरा उठाएगी तीसरा benefit हो सकता है कि इस तरह की internship का certificate आपकी CV में एक group कारे की तरह चमकेगा मतलब ये आपको future में बहते जौब दिलवाले में मदब कर सकता है तो ये थी basic और main जानकारी story internship के बारे में आपके मन में अगर इस से related और भी कोई सवाल हो तो आप इनसे सीधा पूच सकते हैं इनकी email पर mail करके और इनकी email id है internship at the rate nfi.org.in आज की इस वीडियो में इतना ही देखते रही जोश्मन